अंजलि हत्याकांड में आगे के इन्वेस्टिगेशन में पता लगा है कि अंजलि के एक्सीडेंट में पाँच नहीं, सात आरोपियों का हाथ है। बताया यह भी जा रहा है कि उन सातों आरोपियों को पता था कि उनकी गाड़ी के नीचे कोई लड़की फंसी हुई है और इस बात को उन सातों आरोपियों ने भी कबूल कर लिया है। इन्वेस्टिगेशंस में पता लगा कि अंजलि मामले में जितने आरोपी बैठे थे, उसमें से एक भी आरोपी के पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं था। और फिर यह हादसा हुआ। आरोपियों का कहना है कि हम डर गए थे कि हम नशे की हालत में गाड़ी चला रहे हैं और फिर ये हादसा हुआ तो हमारी गाड़ी के नीचे लड़की फंस गई थी। हमें पता था कि नशे की हालत में गाड़ी चलाना और फिर यह हादसा तो सजा डबल हो जाएगी। यही एक कारण था हमने गाड़ी नहीं रोकी। और जब पत्रकारों ने इस घटना पर अंजलि की माँ से बातचीत की तो इस पर अंजलि की माँ का कहना है कि आरोपियों को फांसी मिलनी चाहिए। अंजलि की माँ ने यह भी बताया कि जिस तरह उनकी बेटी की मौत तड़प कर हुई है, उसी प्रकार आरोपियों को भी ऐसे ही तड़पा के मारना चाहिए। अंजलि की माँ ने आगे बयान देते हुए कहा कि उनके परिवार का पालन पोषण अंजलि ही करती थी, क्योंकि अंजलि के पिता पहले चल बसे थे, इसलिए घर का सारा खर्चा अंजलि खुद उठाती थी। अब सरकार को आगे इस पर विचार करना चाहिए कि हमारा घर कैसे चल पाएगा, और सरकार से ये मांग भी की कि उनके परिवार का ध्यान रखा जाए। इस मामले से गहरे ताल्लुकात रखने वाली अंजलि की दोस्त निधि के बयान पर अभी तक पुलिस को विश्वास नहीं हो पा रहा है, इसलिए निधि को पुलिस हर रोज पूछताछ के लिए अपने साथ ले जा रही है। इन्वेस्टिगेशन में बताया गया कि निधि से जब पुलिस ने सवाल करे तब उसने जवाब तो दिए, लेकिन निधि अभी भी पूरा सच नहीं बता रही है। इस मामले में पुलिस का सवाल ये है कि आखिर निधि सच क्यों नहीं बता रही है। आपको बता दें कि जिस कार से एक्सीडेंट हुआ था उस कार के मालिक आशुतोष को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही पुलिस का ये भी कहना है कि पूरे अंजलि मामले में निधि ही सबसे बड़ा एविडेंस है। अंजलि के परिवार वालों का कहना है कि अगर निधि अंजलि की दोस्त है तो क्यों नहीं खड़ी हो रही अंजलि के हक में। इस मामले में आरोपी नंबर सात, जिसका नाम दीपक बताया जा रहा है, उसने किया एक बड़ा खुलासा। पहले तो दीपक का कहना था कि हाँ, गाड़ी मैं ही चला रहा था, लेकिन दिल्ली पुलिस ने जब दीपक को बताया कि इस हादसे से एक लड़की की मौत हुई है, तब दीपक ने सारा सच बता दिया। दीपक का कहना है कि दरअसल गाड़ी अमित चला रहा था और उसके पास लाइसेंस नहीं था। मेरे पास लाइसेंस था, इसलिए अमित ने मुझे फोन करके पूरे हादसे के बारे में बताया, लेकिन मुझे लगा ये एक मामूली एक्सीडेंट है। पुलिस का मानना है कि इस घटना में पुराना कोई कनेक्शन नहीं मिला है और साथ ही पुलिस का ये भी कहना है कि अभी अंजलि मामले में जांच जारी है।
ऐसी ही नई ताज़ा खबरों के लिए जुड़े रहे Akhand Bharat TV के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।